हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम लेकर के एक अलग तरीके का टॉपिक आए हैं जिसमें आपका पॉलिटी का syllabus कवर करेगा और आप एक भारतीय होने की वजह से यह भी ज़रूरी होता है कि इस तरह के जो कि न्यूज़ में जो होती हैं इशूज या जो मुद्दे होते हैं उसमें आपको अपडेट रहना या फिर अवेयर रहना बड़ा ज़रूरी होता है। बहुत कम ऐसे टीचर्स या फिर न्यूज़ मैगजीन्स रही हैं जो कवर किया है। हालांकि जो मेजर या फिर जो बड़े रिस्पेक्टेबल या फिर वैल्यूएबल जो न्यूज़पेपर हैं उन्होंने तो कवर किया ही किया है, बट जो छोटे न्यूज़पेपर हैं उतने उसको तवज्जो नहीं दिया है। बट हम एज ए civilservices के एस्पिरेंट होने की वजह से ज़रूरी ये हो जाता है कि हमें इसको एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखना पड़ता है। जो ये पॉलिटी का syllabus है इसमें आप कह सकते हैं जीएस पेपर जो प्रीलिम्स का वन होता है and GS paper two mains में जो होता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। That's why we are going to discuss. And यह भी चीज़ है कि हम जब बात करते हैं इंडिया को लेकर के तो कई सवाल हमारे जहन में आते हैं और उन सभी सवालों के जवाब हमें कुछ चंद जगहों पे मिलता है जिससे हम कह सकते हैं कि नहीं, हम आज सत्तर पचहत्तर साल के इंडिपेंडेंस हुए हैं, तब से हमारे देश में शांति और पूर्ण तरीके से जो है कि सभी चीज़ विकास और अपने स्तर पे चली हुई है। इस कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं अभी कि हम किस टॉपिक की तरफ जा रहे हैं, तो हम जा रहे हैं अपने लोकतंत्र की तरफ। जब बात होती है कि इंडिया एक लोकतांत्रिक या democratic type of the polity है या कंट्री है, तो हम प्राउड फील करते हैं। तो हमें क्यों प्राउड फील होता है, इसके पीछे भी कई रीजन्स होते हैं। दूसरी तरफ यह भी होता है कि हम जब आज़ाद हुए तो उस समय भी कई लोगों ने हम पे उंगलियां उठाई और कहा कि देखिए जहाँ पे पैंतीस तीस परसेंट लोग लिटरेट हैं वहाँ पे इस तरह की चुनाव प्रणाली व्यवस्था जो है कि लागू किया जा रहा है। लेकिन उन लोग जो उंगलियां उठाएं वो लोग अब गायब हो गए और इंडिया ने जो 1947, 40, अ, 52 के आसपास जो रेजोल्यूशन लिया था लोकतंत्र का, हम एज ए डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में रहेंगे, उसको जो कि फुलफिल किया। बट अभी एक दुखद बात आई है, काफ़ी शॉकिंग भी रही है कि हम कैसे विश्वास करें किसी पे कि नहीं ये न्यूट्रल या फिर ट्रांसपेरेंट तरीके से काम करता है। न्यूज आई हुई है कि जो चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, वहाँ पे मेयर का इलेक्शन हुआ और इलेक्शन में कहा गया कि कोई एक्स पार्टी का कैंडिडेट जीतता है, पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी और उसके जो एलाई पार्टियां होती हैं वो हारती हैं, ज़्यादा वोटों से नहीं, कुछ ही वोटों से अंतर पे वो हार जाती हैं।
और बाद में कुछ समय के बाद सोशल मीडिया, ट्विटर जैसी जगहों पे एक वीडियो वायरल करवा होता है। वीडियो वायरल होता है और ये केस इतना सेंसिटिव हो जाता है वीडियो कि ये सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाता है। अब कहानी क्या है ये मैं बताता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक व्यक्ति हैं और ये हमारे ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। कहने को कहा जाता है कि कोई भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होती है वहाँ पे जो बैठे लोग होते हैं, अधिकारी, जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, वो न्यूट्रल होते हैं। कुछ केसेस में जो है कि उनको न्यूट्रल नहीं पाया जाता है, यहाँ तक कि पब्लिक प्रोटेस्ट में वो पार्टिसिपेट भी नहीं कर सकते और वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बोल भी नहीं सकते। ये जो न्यूज़ आई हुई है तो जो चंडीगढ़ में इलेक्शन हुआ वहाँ के जो प्रिसाइडिंग Returning Officer थे, Returning Officer ही हमारा आज मेजर का टॉपिक होगा कि Returning Officer होता क्या है। तो वो जो थे उन्होंने एक वीडियो में पाया गया कि वो जो वैलिड पेपर थे उसको इनवैलिड या फिर उसको ख़राब कर रहे थे कि वो काउंट में नहीं आएगा। जैसे मान लीजिए होता क्या है कि जब कोई बॉक्स जो बैलेट पेपर होता है उस पर अगर डबल क्लिक हो जाए, जैसे मान लीजिए कि लोकसभा, राज्यसभा या फिर असेंबली के जो इलेक्शन होता है ये वी वी एम से होता है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से होता है, ई वी एम से। लेकिन जो लोकल इलेक्शन होते हैं वो अभी बैलेट पेपर पे ही होते हैं। इनको पाया गया कि वो बैलेट पेपर जो बॉक्स में डाला गया था उसको ख़राब कर रहे थे जिससे वो काउंट ना हो। तो कहा गया कि वो जो बैलेट पेपर ख़राब किया गया वो जो है कि आम आदमी पार्टी के पक्ष में वोट दिए गए थे और उन्होंने आठ दस कुछ वोट ख़राब करके जो अदर पार्टी के कैंडिडेट थे उनको जिताया। वीडियो जब वायरल हुआ और वो कैमरे की रिकॉर्ड में आ गए और उनके चेहरे पे कहीं ना कहीं एक अलग तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही थी। कोर्ट जाती है, कोर्ट तक मैटर जाता तो सुप्रीम कोर्ट कहती है कि दिस इज ये mockery of the democracy, democracy को ख़त्म नहीं होने देंगे, यहाँ तक कि आश्वासन दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। बट कहानी यहीं पे नहीं ख़त्म होती है। क्या यह भी सवाल जो उठाती है अपोजिशन पार्टी ईवीएम में जो कि घपलेबाजी किया जाता है, क्या वो भी सही है या गलत है? वैसे खराब किया जा सकता है किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट को जिताने के लिए, तो हो सकता है आगे भी कुछ करते हों ये। दूसरी जब कहा गया we will not allow democracy to be murdered, ठीक है। Supreme Court on the Chandigarh Mayor Election रोक के बारे में इन्होंने ऐसा कहा। जब इन्होंने ऐसी बात कही तो हालांकि यहाँ पे कई सवाल निकल करके आते हैं। सवाल निकलता है जैसे वाले ट्रेजरी चंडीगढ़।
on the mayor election and the Supreme Court of remark. देखिए कई यहाँ पे सवाल बनते हैं और देखिए व्यक्ति हैं जो वहाँ पे होते हैं Returning Officer, ये जो कि यहाँ पे बोर्ड जो है कि ख़राब करते हुए भी पाए जा रहे हैं। इन सभी चीज़ को लेकर के अब यहाँ पे एक देखेंगे जिनको लड्डू खिलाया जा रहा है, ये जो है कि जीते हुए कैंडिडेट होते हैं। मामला सडनली जब रूमर में आता है सुप्रीम कोर्ट अपने ध्यान में लेती है। तो ये तो न्यूज़ में था, बट हमें तो ये है कि हम अपने एग्ज़ाम्स का जो रिक्वायरमेंट है उसको कैसे पूरा करें। अब हम यहाँ पे टॉपिक लेंगे, अगर मैं टॉपिक का नाम लिखूँ यहाँ पे आपके साथ तो टॉपिक में आएगा कि पॉलिटी का, ठीक है, पॉलिटी, पॉलिटी में इलेक्शन, इलेक्शन आएगा और इलेक्शन में डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है ना, पूरी तरह से ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जो कि किया जाए। उनमें से एक जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ है, कहा जाता है एक इलेक्शन कमीशन होगा, चुनाव आयोग, चुनाव आयोग होगा, आयोग होगा। ये एक तरह से इंडिपेंडेंस होगा, इंडिपेंडेंस होगा, मतलब इस पर कोई पॉलिटिकल पार्टी या फिर गवर्नमेंट का दबाव नहीं होता। ये भी कहा जाता है जब T N Seshan, T N Seshan sir जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे भारत सरकार, ये यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, तो इनके पास एक गया था लेटर, लेटर गया था, उस पर लिखा गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जैसे लिखा था ना भारत, भारत सरकार, सरकार लिखा होता है, तो उन्होंने लेटर को एक्सेप्ट नहीं किया। कहा, उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हैं, सरकार के नहीं हैं। और जो सबसे टॉप ब्यूरोक्रेट्स इलेक्शन कमिश्नर में से गिना जाता, उनमें से सबसे टॉप में आते हैं टी एन शेषन। हालांकि शायद वो हमारे बीच में नहीं रहे। उनका एक बहुत बड़ा फेमस कोड था, I eat politician in my breakfast. कहते हैं मैं अपने नाश्ते में जो नेता लोग होते हैं उनको जो कि खाता हूँ। मतलब कहने का मतलब ये नहीं उनका ऑमलेट या सैंडविच बनाते हैं, इसका मतलब ये होता है कि वो सबसे पहले ये पढ़ते थे कि कौन पॉलिटिकल लीडर, पॉलिटिकल पार्टी क्या स्टेटमेंट दिया है, उस चीज़ को लेकर के वो कहते थे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में बात आती है। और दूसरी तरफ ये भी आता है, हमने कहा कि सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में जो कि चंडीगढ़ का, चंडीगढ़ चंडीगढ़ का जो कि इशू गया है सुप्रीम कोर्ट में, जो मेयर का इलेक्शन हुआ है, मेयर का जो इलेक्शन हुआ उसमें क्योंकि रिटर्निंग जो ऑफिसर था उन्होंने कुछ घपलेबाजी किया, इस कॉन्टेक्स्ट में लेकर के बातें की। तो जब ये इलेक्शन किया जाता है तो हमारे पास कई चीज़ें आती है। पहली बात तो हमें ये पता होना चाहिए कि इशू क्या है। सबसे पहले इशू क्या है कि जो चंडीगढ़ में मेयर इलेक्शन हुआ है उसको लेकर के पहला इशू आता है। दूसरा आता है सुप्रीम कोर्ट के लेकर के, सुप्रीम कोर्ट का क्या रोल रहा है। तीसरा आता है कि यहाँ पे जो तीसरा कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होता है या फिर जो इलेक्शन कमीशन होता है, इलेक्शन कमीशन एक आपका इंडिया का होता है, ठीक है, इंडिया का होता है, और दूसरा जो होता है वो स्टेट्स का होता है। लेकिन यहाँ पे कन्फ्यूजन आपको एक चीज़ देखने को मिल सकती है, मिल ये सकती है कि भारत में दो तरह के राज्य पाए जाते हैं। एक होता है राज्य कम्प्लीटली इंडिपेंडेंस और फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को फॉलो करते हैं। दूसरा यूनियन टेरिटरी जिसको केंद्र शासित प्रदेश कहते हैं, मतलब केंद्र के द्वारा रूल किया जाने वाला राज्य। जैसे फिर मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूँगा लेकर के कुछ चीज़ों को, ठीक है। जैसे मैंने क्या कहा कि एक होते हैं स्टेट्स होता है, स्टेट्स होते हैं, जैसे मान लीजिए यूपी होता है आपका, तमिलनाडु होता है, जो भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा। और दूसरा होते हैं यूनियन टेरिटरी जिसको कहते हैं केंद्र शासित प्रदेश प्रदेश और इंग्लिश यूनियन टेरिटरी के रूप में देखते हैं। जैसे मान लीजिए आपका चंडीगढ़ हो गया, दादर नागर हवेली दमन दीव एंड जो कि लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार, ये सभी हैं। पुडुचेरी है, फिर उसके बाद दिल्ली है, फिर जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, चंडीगढ़ सब है। आठ यूनियन टेरिटरी है टोटल, ट्वेंटी एट हमारा स्टेट्स है। आई होप कि मैं क्लियर हूँ। आगने वाले समय में हो सकता है कि ये सात यूनियन टेरिटरी हो जाए और ये ट्वेंटी नाइन स्टेट्स हो गया, हो जाएगा अभी आने वाले समय में, क्योंकि क्योंकि जो जम्मू एंड कश्मीर है इसको डिमांड हो रही है कि इसको स्टेटहुड का स्टेटस दे दिया जाए। बाद में कहते हैं जब हम स्टेट के कॉन्टेक्स्ट में दोस्तों जब बात करते हैं तो चीज़ें ये आती हैं कि हम फॉलो करते हैं सेवन्थ शेड्यूल का, सेवन्थ शेड्यूल का फॉलो करते हैं, बट इसमें जो कि नहीं करते, मतलब जो डिवीज़न होता है, डिवीज़न होता है वो ड्यूटी का किसके किसके बीच में, government of India union and the states का नहीं होता है, बट यहाँ पे होता है। राज्य अपने अनुसार कुछ कामें करता है और बहुत सी चीज़ें केंद्र सरकार करता है, उसमें हस्तक्षेप नहीं किया जाता, जिसको कहते हैं फेडरल।
फेडरल स्ट्रक्चर के रूप में देखें, कई तरह का फेडरलिज्म होता है तो करते हैं। तो जब चंडीगढ़ में यहाँ पे जैसे मैं बात करूँ, जो मैं बताने की इच्छा मेरी थी या है जो बताने का, उसको लेकर जब स्टेट में आ, आ, लोकल बॉडी का लो लोकल इलेक्शन होता है, इलेक्शन लोकल इलेक्शन मीन्स कि जैसे Panchayati Raj institution and urban local body की बात करते हैं, तो इनका इलेक्शन जब होता है तो इलेक्शन कंडक्ट करवाया जाता है किसके द्वारा? स्टेट इलेक्शन कमीशन के द्वारा, जिसको seventy three seventy fourth third constitution amendment act के द्वारा किया जाता है। बट जब हम यहाँ पे बात करते हैं ना, यहाँ पे लेकर के यूनियन टेरिटरी को लेकर के, तो हमें पता है ये केंद्र शासित है ना, तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल होता है। बात समझ गए? तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये तो हमने बात कर लिया। और दूसरी चीज़ ये होती है, यहाँ पे एक चीज़ मैं और आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। हमने कहा कि जो चंडीगढ़ का था, चंडीगढ़ का जो इलेक्शन था उसमें रिटर्निंग ऑफिसर, ठीक है, रिटर्निंग आरओ जिसको बोल दे सकते हो, वो यूपी वाला आरओ आरओ नहीं, ये रिटर्निंग ऑफिसर की बात कर रहे हैं। जो घपलेबाजी हुई इसमें केस चला जाता है मेयर का, मेयर इलेक्शन का कहाँ पे? सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है, सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेता है। जब हम बात करते हैं एक तरफ कहते हैं डेमोक्रेसी को लेकर के, डेमोक्रेसी को लेकर के, तो ये दरमियान ये भी होता है कि डेमोक्रेसी की जितनी भी पिलर्स हैं उनमें से एक ने कहा कि इलेक्शन कमीशन होना चाहिए इंडिपेंडेंस तरीके से, और दूसरी जो पिलर्स है उसमें independence independence of judiciary, judiciary मतलब इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। और लोकतंत्र में इसको डेमोक्रेसी को बोलते हैं ना, लोकतंत्र, लोकतंत्र के रूप में देखते हैं। लोकतंत्र में डेमोक्रेसी जो जुडिशरी होती है बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। और जुडिशरी में आपका क्या क्या आता है? सुप्रीम कोर्ट आती है, हाई कोर्ट आती है एंड लोअर कोर्ट आती है। और हमें पता है कि जब लोकतंत्र में डेमोक्रेसी या फिर कॉन्स्टिट्यूशन की बात आती है तो सुप्रीम कोर्ट बहुत ही अलर्ट हो जाती है। दरअसल ये भी एक बात आती है कि बहुत से केसेस सुप्रीम कोर्ट में लोग लेके पहुंच जाते हैं, जबकि वो वो ज़रूरी नहीं होता कि सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए, बट प्रोविज़न है, लोग पहुंच जाते हैं, डोंट वरी। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल काम है, सुप्रीम कोर्ट की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट का रियल में जो ड्यूटी है यहाँ पे ये देख सकते हो, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन से, कॉन्स्टिट्यूशन एंड डेमोक्रेसी या फिर जो मेजर इशू होते हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस में है, संविधान जो कि संकट में है, लोकतंत्र संकट में, ऐसे मुद्दे पे सुप्रीम कोर्ट अलर्ट होती है। और जैसे मान लीजिए एमपी वगैरह जो सस्पेंड किए जाते हैं उनके कॉन्टेक्स्ट में लेके बात करते हैं, तो यहाँ पे इस चीज़ को लेके कंसीडर करना चाहिए। बट जुडिशरी एक्टिव हुई किस कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि मेयर का जो इलेक्शन हुआ, इसने कहा सुप्रीम कोर्ट ने हम इसकी डेथ नहीं होने देंगे किसी भी हालत में लोकतंत्र का। यहाँ पे दो मतलब निकल के आते हैं सुप्रीम कोर्ट के स्टेटमेंट से, क्या आते हैं, दो तरह के स्टेटमेंट निकल करके आते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो स्टेटमेंट आता है दो आता है, एक तो वो आता है पब्लिक के, पब्लिक की नज़रों में और पब्लिक के दिमाग में ये डालना कि घबराइए मत, पैनिक मत होइए, सुप्रीम कोर्ट बैठी अगर कुछ चीज़ होती है तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी जो होती है यहाँ पे, जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का क्राइसिस या संकट में पड़ता है तो सुप्रीम कोर्ट कहते हैं ना guardian, guardian of the constitution या watch dog of the, watch dog of the constitution. दो पॉइंट, पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जा रहा है, दो पॉइंट ऑफ व्यू से सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा हूँ। अब इसके बाद ये सवाल आता है कि जो सुप्रीम कोर्ट में आ, कहा है अब उसका क्या आउटकम आएगा, सुप्रीम कोर्ट का आउटकम अब वो देखने वाली बात है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का आउटकम आएगा वो देखने वाली बात है। बट यहाँ पे जो क्वेश्चन सब निकल करके आ रहे हैं, क्वेश्चन से निकल करके आए जो Returning Officer है इसके बारे में, ऑफिसर के बारे में करके देखें कौन अपॉइंट करता है और ये कैसे काम करते हैं, कि ड्यूटी क्या होती है। जी मैं, मुझे लगता है कि ये कोई एग्जाम था, मुझे नहीं पता कि वो एग्जाम्स कौन सा था, बट उसमें ये बोला गया था जो रिकाउंटिंग होता है, रिकाउंटिंग किस कौन करवाता है, किसके पास पावर होती है, रिकाउंटिंग का पावर इसके, रिकाउंटिंग का मतलब मान लीजिए बनारस वाराणसी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसमें prime minister of India Modi ji का कॉन्स्टिट्यूएंसी है, बहुत पॉपुलर है, बच्चा बच्चा जानता है। उसमें जब हम बात करते हैं कि मान लीजिए कोई, मान लीजिए इंडियन नेशनल कांग्रेस है, ठीक है, और ये कहती है कि जो वाराणसी का वाराणसी की जो इलेक्शन काउंटिंग हुई है, काउंटिंग हुई है वो सही नहीं हुई है और उसको फिर रिकाउंटिंग किया जाए, रिकाउंटिंग किया जाए, तो इस किसके पास पावर है कि वो करवा सके? तो ये जो Returning Officer होता है इसके पास पावर है कि रिकाउंटिंग करवा सकता है। आंसर है, जैसे उसमें ऑप्शन दिया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, फिर Returning Officer, प्रेसाइडिंग ऑफिसर और भी ऐसे करके दिया गया था। चलिए ठीक है, यहाँ तक बातें। तो अब Returning Officer को लेकर के यहाँ पे क्वेश्चन बन गया हमारा। दूसरी चीज़ है इसका अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट कैसे किया जाता है? तो अपॉइंटमेंट देखिए इलेक्शन कमीशन करता है। कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता है। किस कॉन्टेक्स्ट में? किस कॉन्टेक्स्ट में? जब आपका Lok Sabha and state legislative assembly का जब इलेक्शन होता है, हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ठीक है, इन यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इन एवरी कॉन्स्टिट्यूएंसी एनसी में इसका एक होता है जिसको कहते हैं Returning Officer के रूप में हम इसको इंडिकेट करते हैं। यहाँ पे आप देखिए कई सवाल निकल करके आते हैं। क्या एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में विधानसभा या लोकसभा क्षेत्र में एक से ज़्यादा Returning Officer होगा? नहीं, एक ही होगा Returning Officer. जैसे वाराणसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, चाहे जितनी बड़ी एरिया में हो जो हो, एक Returning Officer होगा। बात समझिए क्या होगा, एक Returning Officer होगा, उसके नीचे छोटे छोटे अधिकारी होंगे जो Returning Officer का सहयोग करेंगे। यहाँ पे मैं डायग्राम बनाता हूँ या फिर कुछ फिगर से बनाता हूँ। जैसे मान लीजिए ये वाराणसी है, वाराणसी कंस्टिट्यूएंसी है, ठीक है, ऑफिसर की जो रैंकिंग होगी सबसे ऊपर यहाँ पे आपका कौन होगा, यहाँ पे Returning Officer होगा। फिर इसका सहयोग करने के लिए असिस्टेंट Returning Officer होंगे, ठीक है। और उसके बाद जिसे बूथ होते हैं, सबसे नीचे होते हैं ना बूथ, बूथ होते हैं, उस पर आपका प्रेसाइडिंग ऑफिसर होता है। प्रेसाइडिंग, आप न्यूटन मूवी देखा होगा राजकुमार राव की, ठीक है, वो जो नक्सलवाड़ी एरिया में जाकर के इलेक्शन जो कंडक्ट करवाते, प्रेसाइडिंग ऑफिसर होता है, और वहाँ का वो बूथ का जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर बॉस होता है। ये कंस्टिट्यूएंसी की अगर हम बात करें तो जो Returning Officer RO होता है वही बॉस होता है। बात समझ में आ गई, ये चीज़ होती है। दूसरी चीज़ <clears throat> Returning Officer जनरली देखिए जनरली कौन होता है यह भी हमें पता होना चाहिए, कौन होता है, कहाँ से आते हैं उनको। देखिए जनरली ये देखा जाता है कि जब हम लोकसभा की एरिया में बात करते हैं तो उसमें जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं ना, डीएम जिसकी तैयारी कर रहे हो आप, वो हो जाते हैं। दूसरी तरफ जनरली ये भी है कि जब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन होता है तो जो एसडीएम होते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, उनको एज ए प्रिसाइडिंग ऑफिसर बना दिया जाता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का एरिया छोट होती है और लोकसभा एरिया का बड़ा होता है। एक लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी में कई स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली आ जाते हैं, राइट। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको, जैसे ब्लॉक है, डिस्ट्रिक्ट होता है, वैसे यह भी होता है, हम इसको आइडेंटिफाई। अब इसको और आगे हम लेकर के अगर चलें कि किस हिसाब से आगे काम करते हैं, जो रिटर्निंग, Returning officer, जो returning officer होते हैं, इनके कॉन्टेक्स्ट में बात करें। हमने क्या कहा, अपॉइंट कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। इस कॉन्टेक्स्ट में Lok Sabha and state legislative assembly होते हैं, डीएम हो सकते हैं एंड ऐसे डीएम हो सकता है, ठीक है। इस चीज़ को अब इनकी जो returning officer होते हैं, पावर क्या है, पावर क्या है, इस चीज़ को लेकर के हमें पता होना चाहिए कि क्या पावर। पावर समझिए, इतनी पावर है इनके पास कि ये चाहे तो रिकाउंटिंग करवा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? दोबारा जो कि इनका रिकाउंटिंग करवा सकते हैं इस चीज़ को लेकर। दूसरी यह भी बात है कि इनके पास स्टैट्यूटरी संवैधानिक, संवैधानिक शक्ति होती है, ठीक है, स्टैट्यूटरी पावर होती है। क्या होती है? स्टैट्यूटरी पावर, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं मेंशन है, बट हाँ कर सकते। दूसरी यह भी चीज़ है कि जैसे मान लीजिए कंडक्ट पोलिंग, मान लीजिए पे मैं बात करूंगा आपसे, कर सकते हैं कंडक्ट पोलिंग की बात कर सकते हैं, इलेक्शन जो कंडक्ट करवाया जाता है इन्हीं की निगरानी में, देखरेख में किया। फिर उसके बाद काउंटिंग प्रोसेस, काउंटिंग प्रोसेस इसको करवाया जाता है। अब इसके बाद करेंगे वैलिड पेपर, जो वैलिड होगा, जिसे वैलिड या इनवैलिड, है या नहीं, ये जो कि आपका प्रेसाइडिंग ऑफिसर ही देख रेख करता हमने कहा ना कि इनवैलिड करवा दिया उन्होंने कुछ वोट्स को। दूसरी बात हैज़ नो पावर ओवर अभी एक बात देखिए, ये जो पावर है कंडक्ट रिकाउंटिंग और इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया है, इसके पास पावर नहीं है। पावर नहीं है कि Returning Officer का जो काम दिया गया कंडक्ट पोलिंग कंडक्ट प्रोसेस जो कि counting process valid invalid process को इनवैलिड कर दे, नहीं कर सकता। समझ रहे हो कितना पावरफुल होता है। इस चीज़ को हमें पता होना चाहिए, इस जो कि कॉन्टेक्स्ट में जो हम बात करते हैं। और ये जो नॉमिनेट डिजाइन वगैरह डेजिग्नेट किया जाता है, कौन होगा उस कंस्टिट्यूएंसी का, वो करते करते हैं। और दूसरी चीज़ यह भी है कि ईच कंस्टिट्यूएंसी में हमने अभी बात किया, जैसे मान लीजिए इस हिसाब से है, यहाँ पे Returning Officer होता है कॉन्स्टिट्यूएंसी में। इसके असिस्टेंट के लिए कुछ ऑफिसर्स होते हैं, जिसको कहते हैं असिस्टेंट Returning Officer. आप समझ गए? तो ये चीज़ हमें पता होना चाहिए कितना पावरफुल होता है। क्वेश्चन जो था उसमें मैंने फॉर्मेट भी किया, मुझे उम्मीद है कि आप इसको ज़रूर जो कि मंथन करेंगे, नहीं कि क्या पॉइंट ऑफ व्यू था। आज के लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए thank you, thank you very much.